गर्भावस्था एक ऐसा फेज़ है जो हर किसी महिला के ज़िंदगी को बदल कर रख देता है। जी हाँ, प्रेग्नेंसी में ना सिर्फ महिला इमोशनली चेंज होती है बल्कि फिजिकली भी उसकी बॉडी में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। इन्हीं में से खून की कमी सबसे ज़्यादा महिलाओं में प्रेग्नेंसी के दौरान देखी जाती है। जी हाँ, जब भी आपके गर्भ में बच्चा या जो भ्रूण है वो डेवलप हो रहा होता है तो अक्सर प्रेग्नेंट महिलाओं में आयरन की कमी देखी जाती है, यानी कि अनीमिया उन्हें हो जाता है। ऐसे में अगर आप कुछ खास तरह की पत्तियों का सेवन करते हैं तो आप इस परेशानी से बच सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं कि क्या प्रेग्नेंसी के दौरान मोरिंगा के पत्तियों का सेवन करना चाहिए और मोरिंगा के पत्तियों को खाने से क्या कुछ होता है। नमस्कार, मैं हूं आप सभी के साथ कृतिका और आप देख रहे हैं boldsky.
प्रेग्नेंसी के बाद महिलाएं आयरन की कमी के कारण कई परेशानियों से जूझती हैं। इन महिलाओं में खून की कमी होने पर बेहद थकान, खिंचाव, कमजोरी या हार्मोनल संबंधी समस्याएं महसूस होती हैं। प्रेग्नेंसी के दौरान महिलाओं को होने वाली आयरन की कमी को पूरा करने के लिए कुछ हर्ब्स बेहद असरदार हैं। इन्हीं में से एक है मोरिंगा की पत्तियां, जिनका सेवन अगर महिलाएं प्रेग्नेंसी के दौरान और बाद में करें तो बॉडी में खून की कमी को पूरा किया जा सकता है। ज़्यादातर महिलाओं को प्रेग्नेंसी में और डिलीवरी के बाद आयरन सप्लीमेंट लेने की सलाह दी जाती है। अगर इस सिचुएशन में मोरिंगा के पाउडर का सेवन किया जाए तो बॉडी में खून की कमी पूरी होगी, बल्कि कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे कई दूसरे पोषक तत्व भी हासिल होंगे। मोरिंगा की पत्तियां एक सुपर फूड है जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती हैं। प्रेग्नेंसी के दौरान या डिलीवरी के बाद महिलाओं को पैरासीटामोल या दर्द निवारक जैसी कोई दवा नहीं दी जाती, इसलिए इस दौरान इम्यूनिटी और गट हेल्थ को दुरुस्त रखने में मोरिंगा की पत्तियां बेहद असरदार होती हैं। गर्भवती महिलाएं अक्सर कब्ज, दस्त, सूजन और ऐंठन की शिकायत करती हैं। मोरिंगा में 9% तक फाइबर होता है जो पाचन और पोषक तत्वों के अवशोषण में सुधार करता है। बेहतर पाचन आंतों के मार्ग में परजीवी और बैक्टीरिया जैसे हानिकारक पदार्थों को खत्म करने में ये पत्तियां मदद करती हैं। इसके अतिरिक्त मोरिंगा में विटामिन बी होता है जो पाचन संबंधी परेशानियों को दूर करने में असरदार साबित होता है। इतना ही नहीं, कई डॉक्टर्स का मानना है कि मोरिंगा की पत्तियां तनाव को दूर करती हैं, जिसे महिलाएं अक्सर गर्भावस्था के दौरान महसूस करती हैं। ये पत्तियां गर्भवती महिलाओं के कॉर्टिसोल के स्तर को नियंत्रित करने में भी मदद करती हैं। experts के मुताबिक एक चम्मच मोरिंगा पाउडर को 100 मिली गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करने से सेहत को फायदा होगा। ज़रूरी नहीं है कि इसका सेवन खाली पेट ही किया जाए, आप इसे दिन में भी खा सकती हैं। इसका सेवन केवल सुबह के समय या दोपहर तीन बजे से पहले करें ताकि ये पचने में आसान हो। experts के मुताबिक शाम चार बजे के बाद कभी भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए। वहीं खाना पकाने में भी आप सहजन की पत्तियों का उपयोग कर सकती हैं। ये एक नेचुरल फूड है, फिर भी आप इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।
उम्मीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।